Hi everyone, welcome to our channel. और आज के इस वीडियो में हम लोग uh, इस पर्टिकुलर टॉपिक को यहाँ पे रैप अप करेंगे एंड हम लोग इसके बाद बूटस्ट्रैप पे चलेंगे, जिसमें कि हम लोग बूटस्ट्रैप के कैसे हम लोग बूटस्ट्रैप क्या होता है बेसिकली एंड uh, उसके फंक्शंस के बारे में और डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों के बारे में हम लोग वहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो ये CSS का हमारा लास्ट वीडियो है, जिसमें कि मैं आप लोगों को कुछ बेसिक चीज़ें बताऊंगा, जैसे कि आप लोग बटन कैसे ऐड कर सकते हैं। आ, मैं यहाँ पे मैंने जो यहाँ पे माई यूट्यूब चैनल जो बटन लगाया है, इस बटन को यहाँ पे ये नॉर्मल एंकर टेक्स्ट है, इसको मैं चेंज करके एक बटन में कन्वर्ट करूँगा। तो ये हम लोग सीखेंगे कि कैसे आप लोग CSS को यूज़ करके बटन क्रिएट कर सकते हैं। So that I am going to teach in this video. And also मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे hover property को किसी भी एलिमेंट uh, के साथ आप लोग यूज़ कर सकते हैं। इसका मतलब कि आप जहाँ पे भी माउस को मूव करोगे उसका प्रॉपर्टी को आप कैसे चेंज कर सकते हो, उसके बारे में मैं इस वीडियोस में आप लोगों को बता दूंगा। And that's all, will be moving on to the next chapter of Bootstrap. So let's get started. So first of all ये हमारा website है, कुछ इस तरह से दिख रहा है। My name is Rudra, I am a YouTube content creator and यहाँ पे मेरा एक इमेज है और ये मेरे बारे में छोटा सा डिस्क्रिप्शन है। Then हम लोगों के पास एक एच आर टैग है, हॉरिजॉन्टल लाइन, एंड जिसको कि मैंने यहाँ पे 50% का या फिर I don't know twenty percent का मैंने यहाँ पे इसको आ, इसका विड्थ रखा हुआ है। Then हमारा स्किल वाला सेक्शन आ गया, जिसमें कि मैंने अपने स्किल्स को नोट डाउन किया हुआ है, web development, video editing and motion graphics, content creation. तो ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे लिस्ट डाउन किया हुआ है। और उसके बाद ये बॉटम में हमारे पास नॉर्मल गेट इन टच, और यहाँ पे मैंने अपने यूट्यूब चैनल का नाम लिखा हुआ है, और then यहाँ पे एक बटन है। तो first of all we are going to add a button over here. तो बटन के लिए आप लोगों को एक अमेजिंग टूल मैं आप लोगों को बता देता हूँ, C S S three button generator dot com. अगर आप लोगों को बटन क्रिएट करना है तो this is a very good website, no ads, absolutely no ads. तो मैं आप लोगों को बताता हूँ कि कैसे बटन क्रिएट करते हैं। यहाँ पे राइट साइड में आप लोगों को एक प्रीव्यू मिल जाता है कि बटन कैसे काम करेगा। यहाँ पे जो टेक्स्ट है आप इसे चेंज कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे आ, क्लिक में लिखा हुआ है, ये आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। एंड then यहाँ पे फॉन्ट फैमिली लिखा हुआ है, एरियल, जॉर्जिया और कुरियर न्यू। तो ये आप अपने हिसाब से फॉन्ट फैमिली को डायरेक्टली अपने कोड में एडजस्ट कर सकते हो। एंड फॉन्ट का कलर जो है, let it be a little off, maybe white is good. तो आप अपने हिसाब से इसको भी चेंज कर सकते हो। ठीक है, मैं इसको वाइट ही रहने देता हूँ। ओके, तो फॉन्ट का साइज जो है वो भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। I like to keep it small.
और यहाँ पे टेक्स्ट का जो शेडो है वो भी यहाँ पे आप लोग डिसाइड कर सकते हो। आ, उसके बाद यहाँ पे बॉक्स के प्रॉपर्टीज़ के बारे में भी लिखा हुआ है। अगर आप लोग बॉक्स में पैडिंग कैसे देना चाहते हो, पैडिंग के बारे में मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था। एंड uh, उसके बाद बॉर्डर जो प्रॉपर्टी है कि बॉर्डर को आप कौन सा प्रॉपर्टी रखना चाहते हो। फ़िलहाल के लिए मैं जो बॉक्स का प्रॉपर्टी है मैं इसको टेन ही रहने देता हूँ। It looks good. उसके बाद हम लोग बॉर्डर पे आएंगे और बॉर्डर पे भी आपको जैसे कि इसको आप लोग कैसा बनाना चाहते हो, maybe circular, round, rectangle, anything that you want. तो हम लोग थोड़ा सा बस यहाँ पे रेक्टेंगुलर रखेंगे। एंड then इसका बॉर्डर है, बॉर्डर विड्थ और बैकग्राउंड कलर्स यहाँ पे लिखे हुए हैं। स्टार्टिंग कलर, एंडिंग कलर, ये है स्टार्टिंग कलर। अब जब हम लोग इस पर माउस लेके जाते हैं वो है एंडिंग कलर, तो वो भी आप लोग यहाँ से चेंज कर सकते हो। मे बी हम लोग यूट्यूब के लिए बना रहे हैं तो we can keep it red and this one is a gradient option, तो a little dark red, wow it looks good. ठीक है, अब इस पर मैं जैसे ही माउस लेके जा रहा हूँ इसका कलर चेंज हो रहा है। आ, तो hover property में जब हम लोग जाएंगे इसका कलर कौन से कलर में चेंज होगा वो भी आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, let's keep it a little red only, maybe little red you can keep it, फीका रेड हम लोग रखते हैं। एंड इसको हम लोग थोड़ा सा uh, फीका रेड रखते हैं, पिंकिश। ओके, अब जब हम लोग इसमें माउस लेके जाते हैं अब आप लोग देख सकते हो कि इसका कलर चेंज हो रहा है। तो maybe we can keep it green because green is a very good sign. Okay, green and I will keep it green. Okay, now it looks good. Okay, so अभी हम लोगों को क्या करना है, ये एक बटन मतलब बी टी एन यहाँ पे लिखा हुआ है, तो इस प्रॉपर्टी को हम लोग एग्जैक्टली कॉपी कर लेते हैं। बी टी एन जो है इसको कॉपी करके हम लोग अपने CSS property में पेस्ट कर देते हैं। बट इसको पेस्ट करने के बाद अगर इसको आप लोग सेव करके अपने website में जाओ और कंट्रोल are दबाओ तो आप लोग देख सकते हो कि इसमें कोई एब्सोल्युटली नो चेंजेस there. तो आप लोग सोच रहे होंगे कि क्यों यहाँ पे चेंजेस नहीं हो रहे, because कि यहाँ पे हमने जो बटन प्रॉपर्टी, जो यहाँ पे बटन क्लास हमने डाल रखा है, इसको हमने डिफाइन नहीं किया। तो इसके लिए हम लोग यहाँ पे जो एंकर टैग हमने क्रिएट कर रखा है इसमें हम लोग इस बटन प्रॉपर्टी को ऐड कर देंगे। यहाँ पे हम लोग एक क्लास क्रिएट करते हैं और क्लास का नाम हमें रखना है B T N. Okay, we have copied it. तो बी टी एन है हमारा क्लास का नाम, आप अपने हिसाब से रख सकते हो, you can change it also. B T N को आप लोग maybe I can change it to subscribe, Sub C R I B E okay you can change it to subscribe also. Uh, as whatever you like uh, like uh, मैं यहाँ से ये सब्सक्राइब को कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी it and आप लोग यहाँ पे बटन के ज़रिए सब्सक्राइब भी ऐड कर सकते हो। ओके कंट्रोल एस सॉरी हमने CSS प्रॉपर्टी को सेव नहीं किया कंट्रोल एस और अब जब आप लोग अपने website में आते हो आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे एक ब्यूटीफुल सा बटन क्रिएट हो चुका है। ऑलराइट अगर इसमें आप लोग क्लिक करते हो तो आपका आ, हमारा जो यूट्यूब चैनल पे आप लोग डायरेक्टली रीडायरेक्ट हो जाते हो। ऑलराइट तो ये है एक बटन क्रिएट करने का तरीका। Actually there is no such difference यहाँ पे and that is why it is not changing the colour okay so ये था हमारा पूरा बटन ऐड करने का तरीका। आप लोग uh, मैं इसको एक्चुअली चेंज कर देता हूँ। I want to keep it button only okay button ये hover property हो गया मतलब उस पर अगर आप लोग माउस लेके जाते हो तो उसमें क्या चेंजेस होंगे? माउस लेके जाने पर ये कलर चेंजेस होंगे उसमें। और हमने यहाँ पे बटन को डिफाइन नहीं किया था। आ, यहाँ पे हम लोग इस सब्सक्राइब को चेंज कर देते हैं ठीक है? Copy and will change it here okay subscribe को चेंज कर दिया। अब यहाँ पे hover property को अगर हम लोग चेंज नहीं करते तो ये प्रॉपर्टी शो नहीं करता ओके अभी हम लोग जब अपने website में आएँगे कंट्रोल are अभी आप लोग देख सकते हो कि ये कलर चेंज हो रहा है राइट तो ऐसे ही आप लोग ये बैकग्राउंड को भी hover property को यूज़ करके चेंज कर सकते हो। अगर आप लोग ये बॉटम का बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हो, आप इवन अगर आप लोग किसी टेक्स्ट को चेंज करना चाहते हो तो वो आप लोग कर सकते हो hover property को यूज़ करके राइट तो मैं आप लोगों को बताता हूँ कैसे। आ, मैं चाहता हूँ जो नीचे वाला हिस्सा है उसको चेंज करना। So here I will go for it तो नीचे वाला जो हमारे पास है क्लास वो है कॉन्टैक्ट मी वाला क्लास है। इसको हम लोग कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे हम लोग इसको पेस्ट कर देते हैं। उससे पहले डॉट लगाना मत भूलिए। सॉरी डॉट एंड इसके बाद हम लोग इसको होवर करने पर इसमें क्या क्या चेंजेस होंगे उसको डिफाइन करेंगे। होवर ओके यहाँ पे हम लोग अपने CSS प्रॉपर्टी डाल देते हैं। अगर लेट सपोज कि I want to change the background colour okay background colour इसको हम लोग रखेंगे maybe you can keep it red okay control S alt F control R और आप देख सकते हो कि जैसे ही मैं माउस इस पर लेके जा रहा हूँ ये कलर चेंज हो रहा है। So that is mostly useful when you want to highlight some links and you want to show that जब आप लोग माउस इस पर ओवर करते हो तो इसका कलर चेंज हो जाता है, ठीक है। तो that's just an example to show you कि ऐसा अगर आप लोग hover property को ऐड करना चाहते हो तो वो कैसे कर सकते हो। ओके Control R, अब ये hover property काम नहीं कर रहा। Alright, so that's what uh, we have throughout we have learned about uh, CSS and how to use CSS to design your website. जो लोग हमारे साथ हम लोगों को फॉलो कर रहे हैं अभी तक CSS तक, तो आई होप कि end up this one maybe you are able to create a similar kind of website. और आप लोगों को इन बिटवीन बहुत सारे चीज़ें सीखने को मिला होगा। एंड जो लोग हमारे साथ साथ कोडिंग कर रहे हैं अभी, then I I I believe कि आप लोगों को C S S and H T M L के बारे में बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिला होगा। And you can also change everything using the position property. You can change the height, width, margin, padding, everything you have learned throughout this video. तो that's all about today's video. इसके वीडियो के अगले वीडियोस में इसमें जब हम लोग आगे बढ़ेंगे तो हम लोग बूटस्ट्रैप के बारे में सीखेंगे and that is going to be really really fun. Okay, so stick to our channel, subscribe it, and if someone is interested in learning about website development and want to get a job in web development or want to get into uh, software development, then this course or this series of videos that we are making are going to help them a lot. So thank you guys, thanks for watching this video. Bye bye, I'll see you in the next one.